जय हिंद। इस वीडियो में लोग MFL India limited company के बारे में बात करेंगे। एक माह से भी अधिक समय होने जा रहे हैं जब से इसका share प्राइस नीचे की तरफ टूटना शुरू हुआ था और तब से लेकर अब तक नीचे की तरफ लुढ़क ही रहा है। सवाल यह है कि सिर्फ नीचे की तरफ लुढ़कता ही रहेगा, कहीं जाकर ठहरेगा भी, और ठहरने तक की बात नहीं है, ठहर कर ऊपर भी उठेगा ताकि हमें मुनाफा हो। तो इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है, हमें कब तक इसमें मुनाफा हो सकता है, कब तक ठहरना चाहिए और नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है। हर एक चीज़ का जवाब इस वीडियो में तसल्ली से देने की कोशिश करूंगा, बस आप लास्ट तक बने रहिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि यह जो MFL India limited company है काम क्या करती है। बिजनेस मॉडल को समझना बहुत जरूरी है। तो यह जो कंपनी है MFL India limited एक ट्रांसपोर्ट बेस्ड लॉजिस्टिक कंपनी है, हाईली वेटेड कार्गो कैरी कराती है, अर्थात लोगों के सामान को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाती है, शिप के माध्यम से या एयर कार्गो के माध्यम से। काम समझ गए, आइए फंडामेंटल देखते हैं। मार्केट कैप है तिरपन करोड़ रुपए, अर्थात एक Penny Stocks है और तिरपन करोड़ मतलब Penny Stocks में भी निचले लेवल की कंपनी, सबसे छोटी Penny Stocks है। हालांकि इससे भी छोटी Penny Stocks होते हैं, लेकिन यह भी एक छोटी Penny Stocks है। share प्राइस देखेंगे एक रुपये अड़तालीस पैसा है और अभी डाउन जा रहा है, क्योंकि लोअर सर्किट इसमें ब्रेक होने का नाम नहीं ले रहा है, तो लोअर सर्किट में share प्राइस नीचे ही जाएगा। हाई लगा चुका है दो रुपये उनासी पैसा का। कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। यहाँ तक आने के बाद जो टूटना शुरू हुआ, बीच बीच में उठा भी, लेकिन लगातार ज़्यादातर नीचे की तरफ ही लुढ़कते जा रहा है। देखेंगे एक माह में करीब करीब छत्तीस परसेंट तक टूट चुका है। हालांकि एक साल का रिटर्न अब भी छः सौ अठहत्तर परसेंट है, पॉजिटिव में है, हरा सिग्नल दिखा रहा है। लेकिन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, पिछले साल दिसंबर में इस कंपनी का share प्राइस साठ पैसा के आसपास हुआ करता था। साठ पैसा से उठकर दो रुपये उनासी पैसा रुपया के आसपास गया। तो समझिए कि इसमें ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग हुआ है, ऑपरेटर्स ने शानदार गेम खेला है। लेकिन वो दिक्कत नहीं, ऑपरेटर्स ने गेम खेला है, दिक्कत हम लोग में है कि हम लोग इसमें फंस गए हैं, हम लोग सही समय पर निकल नहीं पाए। मैं बार बार कहता हूँ कि Penny Stocks रुकने का चीज़ नहीं है, इसमें आइए पैसा बनाइए, चलते बनिए। लोग पता नहीं इसमें लॉन्ग टर्म में, इस कंपनी में भी लॉन्ग टर्म का नजरिया रखते हैं आप Penny Stocks में, तब आपको लॉस होगा। इसमें आप समझिए कि आगे क्या करना उसके बारे में बताता हूँ। पहले देखिए, अभी सपोर्ट लेवल जो इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था एक रुपये पचास पैसा, वो ब्रेक हो चुका है। देखिए एक रुपये अड़तालीस पैसा पर कम होकर आ गया है। तो दूसरा जो इसका सपोर्ट लेवल है वो है एक रुपया, अर्थात इस कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आ सकता है टूटकर, इसके नीचे जाने की संभावना बहुत कम है। आर एस आई भी देखेंगे तो चौंतीस के आसपास आ गया है। आर एस आई जब तीस के आसपास आ जाते हैं तो share प्राइस उससे भी ऊपर जाने लगता है, इसलिए इसका share प्राइस एक रुपये के आसपास तक आएगा, उसके बाद फिर उठना शुरू हो जाएगा। क्वार्टरली रिजल्ट देखें जो अभी कुछ दिन पहले, हालांकि अभी तो क्वार्टर थ्री के नतीजे नहीं आए हैं, लेकिन क्वार्टर टू और क्वार्टर वन के जब मैंने रिजल्ट इसका देखा तो नतीजे काफ़ी ख़राब रहे हैं। देखेंगे आप क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आया था उसमें इसका जो रेवेन्यू था सड़सठ लाख से कम होकर बत्तीस लाख रह गया था। मतलब समझिए कि आधा रेवेन्यू जो पिछले क्वार्टर में इसने गेन किया था वो कम कर दिया है। और प्रॉफिट तो कुछ नहीं हुआ है, साथ में अर्निंग पर share भी बिल्कुल नहीं बढ़ा। मतलब क्वार्टरली स्तर पर कंपनी कामकाज अच्छा करते हुए नहीं दिख रही है और यह पिछले कई क्वार्टर से ऐसे ही चलते आ रहा है।
आगे देखेंगे तो कंपनी के पास रिजर्व के नाम पर कुछ नहीं है, माइनस सैंतीस करोड़ इकतालीस लाख रुपया है रिजर्व, माइनस में है सैंतीस करोड़। और देखिए साल दर साल यह कम होते जा रहा है। यह अच्छा बात है कि कंपनी अपने जो लॉस को है वो कम कर रही है, ऐसे जब कम होगा तब जाके एक दिन पॉजिटिव में आएगा। और कर्जा की बात करें तो कर्जा छः करोड़ उनतालीस लाख का है, लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी का कर्जा क्वार्टर टू क्वार्टर कम होते जा रहा है। असेट्स देखेंगे जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है सात करोड़ छिहत्तर लाख की। अब चूंकि Penny Stocks है तो इसमें इसके पास असेट्स ज़्यादा नहीं होंगे कंपनी के। लायबिलिटी नौ करोड़ चार हज़ार के आसपास है। लायबिलिटीज इसका असेट्स से ज़्यादा है, मतलब यह ठीक नहीं है। और लायबिलिटीज देखिए बढ़ते जा रहा है, हालांकि असेट्स भी बढ़ते जा रहा है लेकिन लायबिलिटीज उससे अधिक तेज़ी से बढ़ते जा रहा है। और चूंकि असेट्स कम है लायबिलिटीज ज़्यादा है, तो ये असेट्स कभी नहीं इससे अधिक हो पाएगा, क्योंकि देखिए दोनों समान अनुपात में बढ़ते जा रहा है। अब अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो देखेंगे प्रमोटर्स के पास कुछ हिस्सेदारी नहीं है, सिर्फ पॉइंट फोर टू प्रतिशत की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स के पास। आसानी से इसमें ऑपरेटर्स गेम खेल सकते हैं और खेले भी हैं, खेल भी रहे हैं। पब्लिक के पास सारा share पड़ा हुआ है, पब्लिक के पास 99.58% की हिस्सेदारी है, मतलब आसानी से इस कंपनी में मैनिपुलेशन हो सकता है। बुक वैल्यू देखेंगे तो कंपनी का बुक वैल्यू निगेटिव में है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो फोर। इतना कम बुक वैल्यू होता है क्या किसी कंपनी का? मतलब एक तो बुक वैल्यू माइनस में नहीं होना चाहिए, दूसरा माइनस में भी बहुत कम है। कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ आप देखेंगे पाँच साल का तो यह भी निगेटिव में है, minus thirty four point nine five percent. मतलब इसका फंडामेंटल इतना बैड है कि अगर आने वाले समय में कंपनी डूब जाए तो किसी को हैरत नहीं होगी। इतने बुरे फंडामेंटल के साथ कोई यह सलाह नहीं दे सकता है कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। अगर आप नए हैं और इस कंपनी का share बाई करना चाहते हैं तो आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि कंपनी का share प्राइस डाउन जा रहा है, आर एस सैंतीस के आसपास आ गया है तो हम इसमें बाई कर लें। लेकिन आपका जो मन करे कीजिएगा, मेरा तो अपना जो सलाह है इस कंपनी के प्रति जो भी वो बता रहा हूँ, बाकी आप जो जो ठीक समझे वो कीजिएगा। मेरा कहना बस ये है कि अगर आप इसमें पहले से फंसे हुए हैं, share खरीद के आपको लॉस हो रहा है, तो आप थोड़ा इंतजार कीजिए, जब share प्राइस ऊपर जाएगा तो बेच कर निकल जाएगा, लेकिन आप प्रॉफिट होने का इंतजार मत कीजिएगा, क्योंकि पूरी तरह से ये ऑपरेटर्स का हवाले है। ऑपरेटर्स इसके share प्राइस को ऊपर लेकर जाएंगे तो जब लेकर जाएंगे तो आपको बेनिफिट हो जाएगा, वहाँ पर लेकर निकल जाएगा। और जो नए लोग हैं इस कंपनी के share को बाई करना चाहते हैं ना, तो फिर एक बार मैं कहता हूँ कि आप Penny Stocks में तो एक तो वैसे भी पैसा लगाने से बचना चाहिए, लेकिन इस Penny Stocks में जिसका फ्यूचर, हालांकि फंडा बिजनेस मॉडल तो कंपनी का ठीक है, लेकिन फंडामेंटल इतना बुरा है कि बिल्कुल कोई सलाह नहीं देगा आप इसमें एक रुपया भी इन्वेस्टमेंट कीजिए। हालांकि रुपया आपका है, चॉइस आपकी है, जैसा आप ठीक समझे कर सकते हैं, अपने रिस्क लेने की कैपेबिलिटी के हिसाब से जितना सौ दो सौ या आपकी जितनी भी कैपेबिलिटी, कैपेबिलिटी हो रिस्क लेने की उतना पैसा लगा सकते हैं। अगर ऑपरेटर्स इसके share प्राइस को लेकर ऊपर गए तो आपको मुनाफा हो जाएगा, नहीं लेकर गए तो आपको लॉस हो जाएगा, बाकी आपकी मर्जी। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, जो मैं बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए, और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं आगे वो भी बताइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।